अपनी पसंदिदा फिल्मों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें प्ले मुवीज बेल आइकन को दबाएं को अ यज दिया थाहीं हुआ हुआ टो कर दो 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 कर. यो कर दो कर दो कर दो कर । कर दो कर दो भला. कर दो में घँए जार प्रेम शास्तर को ई हुआ पंटर मात क्लिटर। प्रेम शास्त्र कोई प्रेम सिखाने वाला शास्त्र नहीं है, बलके एक राइटर की जिन्दगी एक ऐसे राइटर की जिन्दगी जो अपनी नई कहानी के लिए प्लॉट ढून रहा था, मगर ये भूल गया था कि उसके अपनी जिन्दगी भी एक प्लॉट है, खैर वो तो प्लॉट ढूनता रहा, मगर मैंने उसकी जिन्दगी को लेकर फिल्म बना दी, प्रेम शास्त्र, ये है वो राइटर, प्रेम शास्त्र का हीरो सागर शर्मा, क्या फो गया है मुझे, साथ दिन हो गया आए हुए, अभी तक एक भी प्लॉट नहीं मिला का हुएगा, प्लॉट ये दोनों शाय फाइब बहन है, क्या सपने देखते होंगे अपने फ्यूचर के बारे में, अकर ये तो बच्चे हैं, इनों अभी सपने देखने शुरूई कहां किये होंगे, इनके माम भाप जरूर सपने देखते होंगे कि हमारा बेटा बड़ा होकर जज्ज ब पर बाप इतनी दूट में ही सोच सकता था, तो भी क्या सोचेगा, डॉक्तर बनेगा, हां डॉक्तर ठीक है, अगर डॉक्तर ही रो होगा तो कहानी अच्छी बनेगी, मगर डॉक्तर ही रो कहाँसे होगा, सबने साच थोड़िक होते हैं यह दोनों दो घंटे से आम बैठे क्या बाते कर रहे होंगे? आपने फूचर की, मैरीड लाइफ की, यह भी तरी प्लाट हो सकता है? यह हो सकता है, यह भी अच्छा प्लाट हो सकता है, रेच के महल नाम रखा जा इसका, क्योंकि जो यह लोग अभी सोच रहे हैं, और जो शादी के बात सामने आएगा, उसको बहुत फर्क होगा, यही तो कहानी है। सागत, तुम फ्लाट ढूं रहे हो या कुछ और, और क्या? मन की शांती, तुम मन की शांती ढूं रहे हो, सची खुशी ढूं रहे हो, यह सब कुछ सचे प्यार में मिलता है, जो तुम्हें नहीं मिला। चलो होटल चलते हैं, दो एक पर विस्की मातते हैं, कुछ ना कुछ सुवशी जाएगा अुछ सुवशी जाएगा कुछ सुवशी जाएगा जाएगा धर इन्या वा है क्या लिखते हैं आप ताप शुरू करतो खत्ने कि ये बना रहा नहीं कर दी आपने यह वेरी बॉल्ड अहाइली प्रोग्रेसिव व्यां पॉपुलर रहाईल बना नहीं कर दो और लिए यहाइली हैं वीजाईलस्या हैं तो ऱ्रूप्ररेस्वते हैं अजिए हैं वीज़ मेरेज़ू कर दो कर दोब्रेस्टेम आपका नाम बर्खा आए है वर्षा बर्खा लोग प्यारती कहते है यह आपने लिकाए जी मैं कुछ प्रटिशन कर दू शोग से प्यार की भेंट प्यार के साथ बर्खा को प्यार की भींचतो है मगर प्यार वाकी रहा फिर कभी ले लिए बुलेगा मत मैं मांगने आजाओंगी में वाइक प्रटिशन कर दूसरोग है मिलाई तुमस रादर सर्मा से ये, मैनद देखिये ओ, मैनद देखिये तक तुमस्मार्ट पेड़ो बर्खा कहा है? बर्खा, हमरे साथ हिता थी कहा है? वो आ गे और के बाई बर्खा, तूने वोटोग्राफ में लिया प्यार की भी, प्यार के साथ, बर्खा को, सादर बच के रहना बर्खा, ये राइटर, पेंटर, मिजिशियन, एप्टर, साब भवरे की तरह होते हैं और कली का रस्ट चुसकर हूँ जाते हैं Thank you for your kind advice मेरा प्यार मिस बर्खा जी, याद है आपने कहा था, प्यार बाकी रहा, फिर कभी लेरी जिगा, वो ही मांगने आई है फिर कभी है आपका प्यार, जी, सागर का प्यार बर्खा के नाम लिखका भेज़ी, जी नहीं, मुझे लिखा हुआ प्यार नहीं चाहिए मुझे आपको बूलता हुआ प्यार चाहिए, मेरी तरफ से आपको बहुत-बहुत प्यार जी, नहीं, लिखा हुआ नहीं, बूलता हुआ नहीं, मुझे खामोश प्यार चाहिए दिल की धरकन को तेज करने वाला आँखों की रंग को फिर कभी के लुजे खामोश प्यार माजे खामोश प्यार चाहिए मुझे खामोश रख लगा मेरी खामोश प्यार मुझे प्यार कर, एकजार कर मुझे प्यार कर, एकजार कर मुझे आज तो फुरसत नहीं कभी फिर सही मुझे प्यार कर, एकजार कर मुझे आज तो फुरसत नहीं कभी फिर सही मुझे प्यार कर, एकजार कर मुझे जानने दे, ओ मुझे जानने दे, ना, ना, जल आने दे, जल फिर सही पर आज भी आँखे चार कर, मुझे चार कर कर से लिए बाते कई, आज बाते कई, यो ही गई, राते कई, राते कई, राते में लगिन, दो चार दिन, इंतजार कर, इंतिजार कर, इंतिजार कर, आननानाना मर्जी है क्या, तू मान जा, क्या मान लो, ना दान जा, जिद छोड़ दे, जिद छोड़ दे, सौ बार कर, सौ बार कर, मुझे प्यार कर, इंतिजार कर, मुझे आज तो पुरसद नहीं, तब फिर सही, अज नानना, मुझे प्यार कर, इंतिजार कर, ओ मुझे प्यार कर, नाननाना में अजया साकर अरे दिवान तुम यहाँ कर रहे हो तिशले 15 मिनट से तुम्हें धूनटाओं जार होटिल में दूदर सूरीच ले रखे हैं क्या अवेशा कोईनों को मिलने चला आता है इसलिए दूसरा स्वीट लिखने पढ़ने आ और रास लोगों के लिए विस्की पी होगे जिस काम के लिए आया हूँ पहले वो खत्म कर लो बाद में देखा जाएगा ना डॉन्ट टेल में तुम मेरी तराज में आया हूँ यह मुझसे मिलने आया हूँ कसम ले लो जो मुझे दूसरा कोई काम हो शुर की फ्लाइट से आया हूँ शाम की फ्लाइट से चला जाओंगा खैरियत है खैरियत नहीं तुम्हारी किताब तन की जौला ने तनका मचा दिया अफिस में बैटल शौल हो गया जो बिक नहीं रही है एजन्स कौपी है लोता रहे है विक तो बहुत रही है और जितनी जयदा भिक रही है उतना लिट चायरस रहे है उतना ही ज्यादा शोर मच रहा है उनका कहना है कि मा बेटी की शादी हमारा समाज कबूल नहीं कर सकता इनमें दो चार मश्रूर राइटर्स भी हैं इनमें वो सब लोग होंगे हैं जिन्होंने अंधेरे में शराप पी हैं और उजाले में प्रोहिबिशन के लिए लड़े हैं इन सब हिपोक्रिटों से डर गए के लिए तयार नहीं है कि वो 24 साल की लड़की 26 साल की लड़के की मा मन गई रिष्टा वो जिसे दिल कबूल करें जिसे दिबाग कबूल करें कच्छे धागे में गाठे मारने से रिष्टे नहीं बन जाते हैं तुम कल ही वापस जाओ और एक अच्छा सा वकील फिक्स करो अगर बैंड ओडर आया तो हम यह केस लड़ेंगे तुम सरकार से केस लड़ोगे सिर्फ सरकार से ही नहीं बलके हर उस इंसान से लड़ेंगे जो हमें लखीर क्या फकीव बनने पर मजबूर करता है वो इसके पिलाओ या का है उसके लैट्स बैटर अभी लाया अरे बर्का तुम अभी तक ऐसी बाठी है बस कबसे पेयार खड़ी है चलना नहीं तुम लोग जाओ मैं नहीं जाओंगे क्यों बला तुम क्यों ने चलोगे मुझे कहीं और जाना है किसे से मिलने है है किसे किसी पंची के परकाट दिये क्या सागर शर्मा ओ माइग गॉड़ बच के रहना बर्का इस पंची के पर कातने पर भी फूर हो जाएगा जिस पंची का नाम मन है उसमें कैद होने के बाद कैसे उड़ेगा कौन जाने पंची का मन है यतन पंच्रा तुम नहीं है तन तो द्वार है ओहो लगी वार बर्का पर तो द्वार अगर बंद कर दिया है तो खोलना मत इस पंची का कोई भरोसा नहीं है ओखी बबाए बबाए जाए कब तक दिमाग चलता रहेगा तमाग कब तक चलता रहेगा जब तक तुम सामने हो पास हो मेरा पास होना तिसक्राफ पी असर करता है दिल पर भी करेगा वैट वान मिनिट झालोग। ये जाट जाट। जिप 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 करता है क्यार जानी लिखना है तो निख प्यार की कहानी जिप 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 करता है क्यार जानी लिखना है तो निख प्यार की कहानी रुत मस्तानी उस्ब जानी छोड़ना दानी जिप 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 करता है क्यार जानी लिखना है तो निख प्यार की कहानी तिप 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 तेरे दिल पे मैं अपना नाम लिख दो मेरे दिल पे तु अपना नाम लिख दे पेगाम लिख दे सलाम लिख दे में जाने दे जाने दे जाने लिखना है तो लिख प्यार की कहाने चिप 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 करता है क्या रिल जानी लिखना है तो लिख प्यार की कहाने कागज को ना करका ला वेकर में तेरे इनकार में मेरी परार में चली न जाए रुतमस्तानी निखना है तो निख प्यार की कहानी रुतमस्तानी उस पे जानी छोड़ना दानी करता है क्यार जानी लिखना है तो निख प्यार की कहानी क्या है जा हुआद बाल आज जा रहे हैं आप यह कैसा प्यार है ना वादे किये ना कसमे खाई ना कुछ फ्यूजर के प्लान बनाए इसके बावजूद भी यह कुछ दिन जो मैंने तुम्हारे साथ बेताया है जिन्दगी भर याद रहेंगे मुझी जनम जनम तक याद रहेंगे तुम तो राइट रहें जैसी वात है करने लेगे राजर के साथ रही हो ना कुछ दिन तुमनों कब जा रहे हो यहां से कर शाम को रेट के महल जब छप जाएगी तो मुझी भेजेंगे ना और रोज एक खत लिखेंगे लिखोगा मुझसे मिलने को दिल नहीं करेगा बिशरने को दिल नहीं कर रहा है अच्छा आपकी जिंदगी में तो बहुत से लड़की आई होंगी आई है आकर चली गई है हाँ, आकर चली गई मैं भी उन्हीं में से एक हूं बर्का जी मुझे भूल जाने की पुर्शिश करना जब आपको चाहने की चाहत ने दिल में जनम लिया था सूजा था आपको पाकर खो दूँगी, भूल जाँगी मगर आपकी बाहों में आकर बेपस हो गई हूं आपकी सांस में मुझे अपनी जन्दगी का संगीत सुनाई दिया है आपकी सीने पर सरलब कर मुझे स्वर कर रहतास हुआ है मैं नहीं पर दूँगू लिया को बर्का मैं भी कोशिश करूँगा कि तुम्हारा ये प्यार सदा के लिए मेरा हो जाए अरे बर्का क्या हुआ है तुझे पिचारे चड़िया पंचे फास में गए थे फुल फास में अरे ऐसे छोटे छोटे इंसिदेंस में सीरिस होने लगोगी तो जिन्दगी को जानोगी कैसे चार दिन में सागर सहाप के साथ जो कुछ जाना वो जिन्दगी भर के लिए काफी है और कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है चलो भाई ये तो डेदास की छोटी में नहीं चलो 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 और नहीं चलो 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 ये विए में उपता की चलो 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 को है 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 अधर है यह थो नहीं है आंधर आप यह अजला आप हर दस मिनिट पेले पार्टी में गया बोलके बिना आने में टाइम लगेगा अच्रा आउच्छे थोड़ी कॉफी पिलाओ आये झाल मैं जार्लिंग राइटर। मैं साथ, साथ ने डिस्टर्ट करने को मना किया है। मैं पूट। मना किया है। एक वाइफ अगर रात के वक्त हस्बंट को डिस्टर नहीं का सकती। तु शादी का फाइदा क्या है। I'm sorry, madam. लॉट। I will file a dime of sort! मैं दीनर लगाऊ। To hell with your dinner! Get me a drink! Okay, madam. I've been lost in your memory. I've been lost in your thoughts. Don't forget me. कि अजरों मील दूर है कर भी कितना पास रहते हैं आप। आंक बंद कर तीनूं आप सामने आ जाते हैं। आपके खतों को अगर किताब का रूप दे दिया जाए तो वहीं एक अच्छा खासा प्रेम शास्त्र बन जाएगा गवराने की कोई बात ने हीँ इन जोन ऐसा होता हीँ छककर आना उल्टिया होना दिल गवराना इससा महामुली बाते हैं आपकी पेटी मामनने मुद्र कि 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 करत कर दो आर बार बार्श जार्ब इूर्ब्सा आर आरा इप स्कारव लाँनिता हर दो जैसे तजर आराशले लाँनिता हर। तुम्हारे खबी को तो बुलाओ तुम्हारे नसुर्टर सागर साभ कहा है भई वो दो मेहने से अपनी नइ सिताब ऐसा जुपा हुआ है कि बाहर निकलने का नाम ही नहीं लेका यह मिसिस शर्मा वाके बड़ी ग्लैमरस हो रहता है हाँ यार इतनी उमर होगी है लेकिन कमभथ आज भी जवाज नसनाती है अभ्ली है नहीं लेकि बाहते है हीवार नहीं चारे नहीं नहीं पूमाः यहारा हुआ है है जाए कि अरे यार सागर तुम तो मुझे मर्वाद होगे तुमने कहा ता पीन सो सफे होंगे अभी तो स्थाव नहीं हुए अरे बिलकुल क्लामेक्स पर हूँ ठीक दो दिन के बाद स्क्रिप्ट तुम्हारे पास पहुंच जाएगा या आखरी और पक्का वादा है दीलर्स हाद धोके मेरी जान के पीछे पड़े हुए हैं जल्दी मचा रहे हैं मुझे उन्हें भेजना है आच्छा देखता हूं तुम्हारा आखरी वादा जब कभी भी आता हूं तुम कुछ ने कुछ करके तरका देते हूं हाला नीलू हाव आर्योडियर्व आखरी अच्छी है आप कैसे हैं दिवाल साथ अरे तुम्हारे इस ग्रेट राइडर पीछे चकर काटे काटे में दूबला हो गया नेरे जूते घिस घिस का चपल बन गयी अब दो दिन का वादा है ये चालीसवादा है हाँ अच्छा बा आवा अरे, रुख क्यों गई? आवान यह है मशूर राइटर सागर शर्मा मेरे डियर डार्लिंग हस्पन्ट और सागर, यह है बर्खा मेरी छोटी दहन यह दो दिन से आई हुई है यहाँ इसलिए नहीं लाई कि तुम्हारी किताब रेट के महल शायद खत्रे में पड़ जाते है तुम्ही शान की पसंद है और यह बड़ी नटखट है कहाँ ठहराया इसलिए होटल न्यूस्टार में दस बारा दिन ठहरेगी फिर चली चाहिए कल मरी किताब खत्म हो जागी फिर इसे यह ले आना किताब खत्म होने वाला कल शायर मुश्किल से याता है है देखेंगे अभी तम ऐसे बाहर गुमाने ले जा रहे थी सोचा तुमसे मिला जू अ.. No, don't accuse me of disturbing you You were already out क्या बात है बख्या सागर से मिलके एक्कम खामोश ही हो गई क्या बात है बख्या नहीं वही तुम ऐसे है Don't worry सब ठीक हो जाएगा Dr. Verma बहुत देर से वेट चलता है Dr. Verma Dr. Verma क्या हाल है मैं सब चीक है कुछ लिख रहा है चीक्या Really very sorry to disturb you यार नीलू अपनी बहन बर्खा को लेके मेरे पास लेगी अचा बर्खा प्रेटनन्ट है मैं पता बर्खा प्रेटन्ट है तुम्हें पता है नीलू उसका बोशन करवाना चाहती है रिस्की काम है कब का फिक्स किया है अब वाशन भही पहले तुम्हें निंकार कर लिया था तुम जानते हो मैं इसाब कुछ नहीं करता लेकिन फिर मैंने सोचा लेलू शायद किसी दुसरी दूर्टर के पास चली जाए इसलिए मैंने आपकर दे कल सुबह 10 पर जाएगी हो मेरे पास तुम्हारे नर्सिंहों में? येस ठीका मैं मैं तुम्हे सुबह 10 पर जाएगा ओके अच मैं चलतो ह। बाइबाइ कब तक मूमोरे खड़े रह। इतना बड़ा धोका क्यों दिया मुझे मैंने क्या ब shorts आपका धोका? मैंने तुम्हे धोकास दिया? हाँ क्यों नहीं बताये मुझे के आप शादी सुदा है वरका किसे के साथ एक एक ही मकान में एक ही छट के नीचे रहने के मतलब शादी तुम बताओ, तुमने मुझे ख़वर क्यों नहीं थी, कि तुम माँ बनने वाली हो, यहां कर तुम मुझे से क्यों नहीं मिली, निलू से क्यों मिली? मैंने सूचा आप बेकार परिशान होंगे, इसलिए आपको बिना बताए कोशिश करती रही कि इससे जान छूप जाए, लगर जितमें डॉक्टरों से मिली, कोई इलीगल काम करने को तयार नहीं था, सूचे यहां आखर करा दूंगे, जब यहां पहुंची, तो स्वागत के इसलिए आपके पत्नी स्टेशन पर ही मौचुद थी, फिस दोने दिम्राग के बारा एक बजी तक साथ रही, इसलिए ना मैं आपको फोन कर सकी और नहीं मिल सकी, मगर अच्छा ही हुआ मैं आपके घर आपसे मिलने नहीं आए, नहीं तो, नहीं तो क्या होता, साली पर तो इसलिए तुम्हें बॉर्शन के राजी हो गई हो, और क्या हो सकता है, क्या कहूंगे मैं दुनिया से, कि मेरे बच्चे का बाप मैं इस विश्टे को नहीं मानती, नहीं मानती मगर मुझे बताईए, मैं क्या करूँ मेरी एक बात मानोंगी बर्खा खुद कुशी कर लो नहीं, एवार्शन मत कराओ सागर सहा बर्खा जब तक मैं इस बात का पक्का पता नहीं लगा लेजा कि तुम सस्मुष नीलू की बेटी हो जी नहीं तुम्हें कोई हक नहीं है ना अपने जिंदगी से खेलने का ना पेट के बच्चे के जिंदगी से खेलने का आपने शादी कैसे की थी इस औरत से? लव मैरिज है जिन हाला अपने मैंने इस औरत से शाज़ी की थी तुम नहीं जाना तो अच्छा है नहीं, मुझे बताईए मेरी मा के बारे में जो भी कुछ आप जानते हैं, मैं सब जाना चाहते हो पलीज बताएए मुझे शुरू शुरू में जब मैं नया नया राइत बना था तो मुझे आपर्टीस में जाना के बहुत शॉक था मैं उन पार्टीों का फीरु हुखता और क्योंके मैं पयसेवालों की क्लासल से था हर रोज एकमे पार्टी रहती थी इसी तरह की एक पार्टी में है मेरे खिश्चे हो गए खत्म सारे अब न कोई पुकारे मैं शराप्ठी रहा हूँ मैं शराप्ठी रहा हूँ मैं शराप्ठी रहा हूँ ऐ हसी ना जान ले वो तिवाना मैं नहीं मेरे लवज छुम ले वो तराना मैं नहीं ऐ हसी ना जान ले वो तिवाना मैं नहीं तेरे लवज छुम ले वो तराना मैं नहीं वो तराना मैं नहीं किसलिए तेरी आखें कर रही है इशारे अगन कोई पुकारे मैं शराप्ठी रहा हूँ मैं शराप्ठी रहा हूँ शराप्ठी राज सर्थ मैं शराप्ठी राज देवाँ मैं शराप्ठी रहा है खुस्न क्या है एक हसी जिन्दगी की फूल है इश्क में है कुछ नशा ये मगर फजूल है जिस नभी की महबत मर गया घम के मारे अब न कोई पुतारे मैं शरापी रहा हूँ मैं शरापी रहा हूँ दोस्तों मेरे फिस से खो गए खत्म सारे अब न कोई पुतारे मैं शरापी रहा हूँ मैं शरापी रहा हूँ कर दो मैं रहा हूँ कर दो कर दो स्टॉप एट नीलू माई जया मुझे ये कहानी कल तर ख़त्म करके पब्लिश को देने माई दियर ग्रेट आथर तुम्हारे छोटा सा किसा जो मेरे पेट में पल रहा है उसको क्या होगा क्यों मुझे प्राश का प्रेट अधर गए ना इस मामले में सभी मर्द दर्वोख होते हैं मैं मजब नहीं कर रही सच कह रही हूं इससे पहले कि तुम ये मुझे कहो कि मैं नहीं जानता तुम क्या कह रही हो अब प्लीज केट आउट मैं तुम्हें साफ बता देना चाहती हूँ कि मैं इस पच्चे को किराओंगी नहीं अगर तुम उससे शादी नहीं करोगे तो मैं इस किस्ते को अखबारों में देदेंगी मेरा तो कुछ नहीं बिगड़ेगा मगर तुम्हारा कैरियर है जो अभी अभी शुरू हुआ है सत्या नास हो जाएगा तुम्हारा भला इसी में है कि तुम कल मेरे साथ रजिस्टरा के दफ्तर में चलकर मुझस से शादी कोई मगर वो बच्चा कहा है वो बच्चा? वो बच्चा था यह नहीं तो होगा कहां से ये तो बाद में पता चला कि मुझसे शादी करने के लिए उसने जूट बोला था मैं इनुसेंट सा उसकी चाल में फस गया और आज तक फसा हुआ हूँ हम दोनों एक ही नागिन की डसे हुए है मगर मेरा बाप कौन है मुझे तो ये भी पता नहीं कि मेरी बीवी का शादी से पहले का कोई बच्चा है तो उसके बाप के पता कैसे होगा और तुम भी जान कर क्या करोगी प्लीज पता लगा कर मुझे बताईए मैं उस इंसान के पास जाऊंगी और उसे कहूंगी कि मेरी मा को इस आदमी के पास से वापस ले आओ जो मेरी जंदकी है, मेरी जान है, मेरा सब कुछ है कोई ना कोई रास्ता तो निकालना ही पड़ेगा लियकिन तुम ही प्र OMS करो कि तुम एभॉर्चन नहीं करा उली नहीं करांगी मगर आप करेंगी क्या अगर वो डिवोर्स के लिए राजी नहई थै मैं कुछ भी करूगा अगर वो डाइवोर्स के लिए राजी ना हुई तो भी मुझे डाइवोर्स में लाएगा और अगर ना मिला तो मैं उसका मर्डर करके तुम सचारी करूँ अगर तुम साथ दो तो साथ सागर साथ, तासी, नोकरानी, बीबी जो भी जगह मुझे आपकी जीवर में मिलेगी, मैं उसे खुशी से कबूर कर लूगे मगर एक बात याद रखेगा मैं अपनी माँ जैसे माँ नहीं हूँ मेरे पेक में सच मुझापका बच्चा है मैं जानता हूँ और ये भी जानता हूँ क्या जिस प्यार के मुझे पच्पन से तलाश है वो नीलु की बाहों में नहीं है बर्का की आखों में है प्लीजा है प्लीजा की माँदै आद रखेश मैं वेड़िए भी तरक्राइस कृमिर मैं अटारू आज इतनी राथ को मेरी हाथ कैसे आगई Have a drink मेरा आखरी जाम है तुम पहला ही पिलो मेरे साथ मैं शराब पीने नहीं आया हूँ Then let's go to bed बिस्तर और शराब ते इलावा और भी कोई रीजन हो सकता है मेरे जहादे का मान क्यूं नहीं लेते That you are no more man You shut up आज पहली दफा तुमने मर्दों जैसी बात की है I am so happy नीलू मैं तुमसे कुछ पूचने आया हूँ और कुछ कहने आया हूँ इत्मे नाम से बैक के मुझे जवाब दो और अगर हलना करोगी तो उठा के खिर्की से बार भेंग दूगा सागर या तो तुम्हें अपने कोटे से जड़ा पी रखी है या फिर कोई आरत तुम्हारी जिंदगी में आई है जिसने तुम्हें बहुत इंस्पार किया है मगर याद रखना मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं Sit down सिरफ confidence से काम नहीं चलता तुम्हें कैसे पता चला मजया भी बहुत मिश्पता है सुनोगी दखोड़ जाएंगा तुम्हारी तुम्हें जिंदगी में कभी मान नहीं बन सकते शायद इसलिए तुमसे अपनी बेटी का मान पतना पत्रश्टे हुआ काल सुबह 10 बज़े तुम्हें उसका अबाशन फिक्स किया है माइगाड तुम्हें तुम्हें तु सब कुछ मादु में अब तुम्हें बताओ में क्या करूँ बर्खाव सादमी का नाम बताने को तयार रही जिसका ये बच्चा है माई रादा उसका नहीं येस, माई डियार कान है वो? सबर से काम लो, धीरे धीरे सब पदल आगा तुम्हें मुझे चीट किया था ना? धोका दिया था ना मुझे जूट बोल करके तुम्हारे पेट मेरा बच्चा है तुमने मुझसे शादी की? आज खुद्रत ने उसी चीटें के बदला तुमसे लिया है सागर तुम्हें बर्खा के बच्चे का बाप मैं हूँ और तुम्हें ये जान का खुशी होगी कि उसने अबोर्शन का रादा बदल दिया है ये बच्चा पैदा होगा नीलू मेरा बच्चा तुम्हारे बेट से नहीं बर्खा के बेट से है तुम जोर बोल रहा हो सागर ये नहीं हो सकता सच जब बहुत करवा होता है तो इंसान आपने आपका वरेब देने के लिए कहता है कि ये जूट है ये तो मुझे कहना था पूछना भी बागी है बर्खा का बाप कॉल है सागर अब तक तुम हदर है अब मेरी बारी है जानना चाहते हो बर्खा का बाप कॉल है मैं डियर डार्लिंग सुनोगे तो खोश उड़ जाएंगे कौन है बर्खा का बाप बर्खा का बाप तुम्हारा बाप भी हो सकता है मैंने कहा हो सकता है ये तो नहीं कहा की है सागर जब तुम्हें पता चलेगा की बर्खा का बाप कॉन है तो तुम नात रगड़ोगे मेरे पैर पकड़कर गिर गिर आओगे कि ने लूब रखाता आवर्शन करा तो क्योंकि जब इस पैगनसी का पता चल जाएगा तो समाना तुम पर धोगेगा वेट आशर शोल अब बोलते क्यों नहीं ताला क्यों लगए तुम ले जबान पर कहे तो कि तुम इसे पहचानते नहीं कहदो कि ये तुम्हार बड़ा भाई नहीं है इस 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 इंपाशिदे ये जूट है सच जब बहुत कड़ा होता है तो इंसान अपने आप को फरेद देने के लिए ये ही कहता है कि ये जूट है कि ये दुम्हार वेलों नहीं है कि कहाँ दुम्हार वे जुम्हारो सुद्ट है कि अजब आप कि ये अज बड़ नहीं है कि ये रवे ये जूब एजशान थारी टुम्हार परेदा-वें कि अग्रेश्टे नहीं आपकी बीवी हूं एक रिष्टे से मैं आपकी भातीजी हूं और एक रिष्टे से नहीं है खून के रिष्टे में खून बोलता है अगर तुम्हारी रगों में मेरे बड़े भाई का फून होता तो उसे बोलना चाहिए था तुम्हें देखकर मुझे यह महसूस होना चाहिए था कि तुम्हेरी बतीजी हो या बैन हो या लेकिन ऐसे नहीं है तुम्हें देखकर मुझे सिर्फ यही लगता है कि तुम्हेरी प्रेमिका हो या बिलविट हो वो तो अंजाने में था अब सब कुछ जानकर भी महसूस होता जो अन्जाने में होता था, इसलिए तो कहता हूँ, कि ये सब जूट है, मैं काली जाता हूँ मनाले, बड़े भाई से मिले, सारी बात साफ हो दाएंगे, मैं भी साथ चलूँगे, मुझे अब अकेले बहुत डर लगता है, आं तुम भी साथ चलूँगे, लेकर नगर ये सच निकला, वा कि आपके बड़े बाई साथ मेरे पिता हुए तो, तो क्या, हम दोनों एक तूसरे का हाथ पकड़ कर, किसी नर्टी ये समंदर ना कूट पड़ेंगे, गिल्ट की सिंदगी से दुमा पच्छी है, मगर हमारा दोश क्या है, हमारा दोश नहीं है, हमारे कून का हमारा दोश है, उसे बोलना चाहिए ताकि हम चाचा बतीजे हैं, लेकल बोला नहीं है, हार उसकी खामोशी के सब भुकत में बढ़ेंगे, अगर मरना पड़ा, तो सच मुझ अब मेरा साथ देंगे, अब तो फैसला कर लिया है, कि जिएंगे तो साथ, और मरेंगे तो साथ साथ, साथ, साथ अब, आज सुब गरीब साथ बजए, किसके साथ, जिस साथ तो कोई नहीं था, I see, बिल वो दे गई है, Mr. Diwan, आए, आए Mrs. Sharma, प्लिस टेकि उस्टेस, थेंक यू, मैं एक मिनिट में ये प्रूस चेक करके आप से बात करता हूँ, दिवान साथ, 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 कहा है, मुझे तो पता नहीं, मैं तो फुद उसके तलाश में हूँ, इसका मतलब है वो भाग गया, भाग गया, कहा भाग गया, काश मुझे पता होता, वो मेरी जवान बेटी को लेके भाग है, दिवान साथ, यह आप क्या कह रहे है Mrs. Sharma, सच कह रही हूँ, क्या आप सानिसे टर्बोस का फोन नबर देंगे, ओ, शूर, पेढ dessert लेके लाग, ओमादाई लीजा किया कर दो अटाए हुआ हाए कि दो बिंड़ लेज बीजा कि आपाए कि नमादा दोली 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 अटाए है शोली अटटी कि आपा है भाईया अरे सागर अप्तर रेजिस हमारी याद कैसे आ गई भाईया ये बर्खा है और मेरे बड़े भाई जीती रहो बेटी जीती रहो पिछले बारा साल में तुम्हे छे खत लिखे तीन टेलीफोन किये और आज पहली मर्तबा सकल दिखाई कहने को ये मेरा छोटा भाईया भाईया आप तो जानती है आओ अंदर आओ भाईया ये बर्खा नेलू की लड़की है नेलू? ओ यू में तुम्हारे बेवी की? लेकिन मैं इसका बाप नहीं हूँ नेलू के मुझसे शादी करने के करीब 8 साल पहले ये पैदा हुई वागे मुझे इसकी पैदाश के कोई इल्म नहीं था नेलू ने मुझे ये कभी नहीं बताया कि मुझसे शादी करने से पहले का भी इसके को पच्चा है इसी लाइल्मी में मेरी ये बर्फट मोला गात हुई और हम एक दूसरे को चाने लगे और आज ये चाहत एक ऐसे मोड पर है कि हमने फैसला किया है कि जिएंगे तुसाथ मरेंगे तुसे तुम्हारा मतलब है जो औरत तुम्हारी बीबी है उसकी बेटी से तुम प्यार करते हो जी तुम्हारी ये मौरल से गिरी हुई बात होगी समाजी से बरदास नहीं करेगा इसमें इम मौरल क्या है भाईया प्यार करना, शादी करना या कैसी बीबी को तलाग देना जिसके साथ शादी शुदा जिन्दगी का एक लमा भी सुक्म से ना गुजरा हो ये सब ठीक है, मगर बीबी की बेटी से शादी करना भाईया, फर्स करो मेरे और बरखा के ये पता चलने से पहले के बरखा नीलू की बेटी है नीलू मर जाती है और मैं बरखा से शादी कर लेता हूँ किसी को कुछ पता नहीं चलता Everything is fine Yes, everything is fine मगर पता लगने के बाद? पता लगने के बाद क्या बदल जाता है? रिष्टा बदल जाता है सागर तुम उस लड़की के बाप बन जाते हो जिससे तुम शादी करने जा रहे है कैसे भाईया? मुझ में आप बरखा में 12 साल का फरक है और मैंने आज तक ने सुना कि कोई आदमी 12 साल की उमर में बाप बन गया हो बच्चों की तरह बाते मत करो सागर I mean to say तुम इस लड़की की मा के पती तो हो आप जानना चाहेंगे हम कैसे पती पतनी है जब हम दोनों एक दूसरे से फैट आप हो चुके हैं तो एक साथ रहने का मकसद क्या है? अलग होने का भी मकसद क्या है? क्या तुम्हे कोई ऐसी मिल गई है जिससे तुम मुझे डाउस देकर शादी करना चाहते हूं? अब ही तक तुम नहीं मिली लेकिन ठोख लोगा तो फिर क्या तुम आजादी चाहते हूं? आजादी की ज़रूद शायद मुझे से जादा है तुम्हें है मुझे जो आजादी चाहिए वो तुम्हेरे साथ बंदे रहने में ही है तुम से अलग होकर नहीं क्या मतलब? मतलब ये कि मैं तुम्हारी बीवी रहे कर बहुत कुछ कर सकती हूं जो शायद डाउस के बाद मैं कर सकूं और तुम भी मेरे पती होने का सर्टिफिकेट लिए हूँ तो क्या तुम ये कहना चाहती हो कि लीग ली एक दूसरे के साथ बंदे रहने में जो अजादी है वो इस बंदन को तोड़कर मिलने माई अजादी से ज्याद अच्छी है बहाद अच्छी है देखो सागर जब तक मैं और तुम दोनों किसी और से हमेशा के लिए नहीं बनना चाते तब तक हम दोनों पती पती है मैं नहीं सोचती तुम क्या करते हो और और मैं भी नहीं सोचती कि तुम क्या करती हो Is that a bargain? Arrangement इसके बावजूद यह बहुत से associations की president है और society में बहुत एज़ियत है उसकी वो बुझ से नफ़त करती है मैं उससे नफ़त करता हूँ फिर भी हम एकी छट नीचे रहते हैं उपर से बहुत खुश और सुखी नजर आते हैं और हो सकता है कुछ लोग हमारी शादी शुदा जिंदगी की मिसाल भी देते होंगे मगर यह सब क्या है परेब है? मॉरल है? मुझे मालूम नहीं था बात यहां तक पहुँच गई है मैं यह जमिले में पढ़ना नहीं चाहता है तुमको जो अच्छा लगता है वही करो इस ते वेरी सीरियस प्राब्लम मगर इससे भी सीरियस एक और प्राब्लम है भाया जिसके लिए हम आपके पास आए आप कभी नीलू से मिले यह 1951 में मिस इंडिया थी न? थी मैं जानता हूं इसे क्योंकि मैंनी इस कंटेस्ट में एक्टिप पढ़ लिया था इस ओरत का कहना है भाया के आप बर्खा के बाप क्योंकि मैं अवा हूं झाल झाल बोलते क्यों नी भाईया बताईए ना कि आप बर्का के बाप हैं तुम दोनों यही ठेहरू मैं अब आता हूँ झाला, पुम जाईए भूप दोनों यही ठीक वाईए भूभार्व पुम दोनों तुमाट्य कि आता हूँ इजय हुआ है तुम दोनों धुम दोनों ध्याशना ना ना सकता तुम आता है तुम सहा हूँ कर फवा Acts 4 पिल्ट हो पार इա मैं इस वस्ता हूँ, सागर से जूट बोल दूँ उससे क्या होगा? कम से कम वो अपनी बीबी की बेटी से शादी तो नहीं करेगा और अगर कुछ और कर लिया तो? और क्या? हो सकता है, दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हो और ये जानकर कि तुम बर्खा के पिता हो, प्राइश जिद करने के लिए जान दे दे तो फिर मैं क्या करूँ? तुम्हें क्या करना है? जो सच है वो बता दो सागर बच्चा थोड़े ही है, जो ठीक समझेगा, करेगा जरा मेरी पुरानी एड्रसेज वाली डाइरी तो देना सागर, मिस इंडिया बनने की खातिर यह औरा तीन महापुरुषों के साथ चार-चार-पांच पांच राते नहीं थी यह बच्ची जब पेट में थी, उसने उन तीनों को ब्लैकमेल किया करीब एक-एक लाग करके तीन लाग ही कठ्छा किया उसके बाद सुनने में आया था, उसने तीनों में से किसी एक से शादी भी की थी घवराओ नहीं, मैं उन तीनों में से एक नहीं हूँ ये उनके नाम अत्पते हैं थैंक यू भाई गाद करीज जनके बाद करीज बाद करीज बाद करीज बाद हुआ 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 है देखो जान गए सब पहचान गए सब ट्यार हमारा मन्सूजर भोग गला मान गए सब पहचान गए सब मदिकु मान गए सब पहचान गए सब मस्त ख़बों के जोपकों के सर दिल भी जूम रहे है हाँ दिल भी जूम रहे है हम रस्तों पे घूम रहे है वक्त नशी में चूर हो गया जान गए सब पहचान गए सब देखो जान गए सब पहचान गए सब कर दो कर दो कर दो कर दो हार गया ये जमाना आख मिलाता नहीं किसी से अपना दिल दीवाना इश्क बड़ा मगरूर हो गया जान गए सब पहचान गए सब बड़े को मान गए सब पहचान गए सब नाम हमारा मशहूर हो गया जार हमारा अंदूर हो गया मान गए सब पहचान गए सब बड़े को मान गए सब पहचान गए सब अगर लड़की मैचुर है और उसकी उम्र ही किस साल है तब कोई ovक उन उसे रोक नहीं सकता शादी करनेices आपका मतलब है मेरा हस्बंड मेरी बेटी से शादी कर लेगा और उसके कोई गन रोक नहीं सकता जब तक मिस्टर सागर आपके हस्बंड है ये शादी हो ही नहीं सकती चुके दो शादियां इलाउड नहीं है और मेरा ख्याल है सबसे बेटर तरीका तो यही है शादी को रोपने का कि आप मिस्टर सागर को तलाक मत दीजी उससे क्या होगा वो उसे अपनी मिस्टरस बना कर रख लेगा और इसके खिलाफ भी तो कोई कानून नहीं है कानून तो है लेकिन अगर लड़की राजी है तो कानून कुछ भी नहीं कर सकता लड़के तो राजी है ही क्या ऐसा कोई कानून नहीं है कि लड़की के मर्जी होते हुए भी शादी को रुका जा सके हम कानून तो ऐसा कोई नहीं है हाँ, लोग रिवोल्ट कर सकते हैं जिश्टे के खिलाफ उनके मुँपर थूख सकते हैं, पत्थर मार सकते हैं प्रोसेशन निकाल सकते हैं लेकिन कानून कुछ नहीं कर सकता अगर वो दोनों चाहेंगे तो कानून उन्हें प्रोटेक्शन भी देगा अज तो फिर ओके मिस्टर बॉस, थैंक यू वरी मच्छ फिर कभी मुझा आपके जरूरत हुए तो मैं आपको फोन करके बिला लूगी थैंक यू वरी मिच्छ झाला उन्हें-ग मेरे दिल में मैं पुलिस में कंप्लेंट करूंगी कि तुमने मेरी बेटी को किद्नप किया है यह क्यों नहीं अब तक आगे जोबश करना चाहती है सब कर लो मैं इंटाइबो फूट फाइल करने जा रहा हूं बर्का से शादी करूंगा और तुम किसी भी तरह शादी करोखने सकोते हैं पुलिसर्स के एग्रिमेंट से ले आयाँ मिली? हा मिली क्या कहती है? कहती है तब बहुत कुछ है लेकिन कर कुछ नहीं सकेगी कहती है कि मेरे खिलाफ कंप्लेंट करेगी मुझे एरेस्ट करवाईगी तुम क्या सोचने लगी? आपकी जिंदगी में आकर मैंने आपको मुसीबत में डाल दिया बर्खा तुम मेरी जिंदगी में मुसीबत नहीं महबत बनके आई हो वो महबत जो आज मुशे अपने जिंदगी से बिज़ाराजीस है यह स्कैंडल बन गया तो आपकी करियर का सत्या नाश हो जागा करियर फिर बन जागा बर्खा दूसरी नहीं मिलेगी इतनी भाग दोड़की मगर यह पता फिर भी नहीं चला कि मेरी रहाए कि तुम्हारा बाप कौन है? बर्खा कम से कम तुम्हें इतना तो पता है कि इस मुल्क के तीन महां पुर्षों में से कोई एक तुम्हारा बाप है बहुत से ऐसी लोग होंगे जिनको सिर्फ इतने पता होगा कि इस मुल्क के तीस करोड में से कोई उनका एक बाप है तसली देना खूब आता है आपको बाप को बाप कहने को जी नहीं चाहता, मा को मा कहने को जी नहीं चाहता बेटी बन के कि सोचती हो, इंसान बन के सोचो, सिर्फ इंसान इंसान बन कर सोचती हूँ, तो सिर्फ आप नजर आते हैं, और कोई दिखाई ही नहीं देता सिर्फ माई हूँ, और है कौन? आप नमस्ते दिल्मा रेवी नमस्ते कैसे ही आप? अच्छी हूं, बेचो हाँ, बढ़ी नग ललन, तुम क्या क्या कर सकते हो? जी, किसके लिए? पैसे के लिए? ओ, चोरी, चकारी, दंगा, फसाद, मार पीट से लेकर मर्डर तक किसके कितने दाम हैं? अजी, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग नाम हैं मगर आप से जरूर रियायत करूँगा फरमाईए क्या बात? अगर मुझे कुछ क्राउट चाहिए हो तो यानि कुछ औरते हैं, मर्द, बच्चे कितने चाहिए आप? 200, 500, 1000, 5000, 10,000 दिखिये, ये बड़े-बड़े जलूस निकरते हैं, ये महीं सप्लाई करता हूँ इसी सेनिवा में कोई हुटिंग करवा नी हो किसी बड़े लीडर की मीटिंग में कोई गवबाल, फसाद, धंगा, ये सब भी करवा ही लेता हूँ अच्छा तो ललन, तुम अब जाओ, बस आने पर मैं तुमें बुला लोगी और मैं हाजिर हो जाओगा, नमस्ते यही मकान है? जी तुम यही ठारो अरे बेटी बर्खा, तु यहाँ कब आई? अभी, अभी जाटी जी, ये सागर शर्मा, बहुत बड़ी लेखक हैं और ये है हमारी संदर चज़र जी नमस्ते जी नमस्ते, आप यहीं के हैं? जी हाँ, यहाँ से दस कदम पर मेरी कुटिया है आईए, कुछ जल्पान कीजिए, उसके बाद, यह लोग को बंबल गए है बर्खा के माता-पिता? अजी काहे के माता-पिता, किसी के ओलाद को पाल लेने से आपको तब मालूम है जागे जागे में, मुझे सब कुछ मालूम है बेटी जुरूर बताओंगा, मगर, क्या, आप इसकी जीवनी लिखना चाहते हैं यही समझ लिए अच्छी बात है, सब कुछ बताओंगा, मगर इसमें एक शर्त है क्या? पहले आप मेरी कुटिया पर आईए, जल्पान कीजिए ओ, चलिए भी जाजा जी, यहाँ खड़ी-खड़ी जल्पान धोड़ी होगा ठिक कहा बिती, ठिक कहा, आईए, आईए न, आईए मैं आप लगों को हजार रुटा मेना सिर्फ पर्खा को पालने के लिए नहीं देती कॉलिज में जाके बच्चे आजाद होई जाते हैं नीलु देवी और खास करके उन कॉलिजेज में जहां को एजूकेशन हो, जवान लड़के लड़कियां साथ पढ़ते हों और फिर दूसरे के आलाद को हाथ-पाँ-बान का बख्खा थोड़े जा सकता है यह बात नहीं है जी, मगर कब क्या होता उसका पता तो चलना चाहिए जो कुछ भी हुआ, उसका पता अगर ठीक आउस पद चल जाता तो आज इतनी बड़ी समस्या तो खड़ी नहीं होती आपकी बेटी आपको मिल गई, अब हमें छुट्टी दे दीजे छुट्टी नहीं मिलेगी, जब तक बच्खा का फ्यासला नहीं होगा, तुम लोग यहीं रहोगे जब के इस कोट में जाएगा, तुम लोगों की कवाही की जगलत पड़ेगी दिवान, ये उन तीन महापुरुशों की पते हैं, जिनोंने 20-22 पहले वें इंडी, मैं को मिस इंडिया बाता है क्या ठाता है इंडिवारेने? चापना कुछ नहीं, जिरिफ इन यहां बोलाना है क्या थे? कैसे बुलाना है, ये तुम सोचो लेकर बुलाना ज़रूर है मैंने इन तीनों के बारे में जो आलूमाद आसल की है, वो के चिस्तर है मिस्टर अरोरा एक टिक्निफाइड आप्मी है, मगर बहुत ही लार्चीह और्टर फोके समगे मिस्टर चौजरी, ख़ब मुश्टवीर के हैं, एक रिस्टेबली शरीफ इंसान है और मिस्टर मुलोत्रा, एक नमर का याश, यानिके फक्खा औरतबाद है आइसे, ठीद है, तुम चिंदा मत करो, मैं इन तीनों को गुलाने का बंदस परता हूँ आग चाँ बंदसान है थैंक्यू यह आईने, यह मुझे बिल्कुल पसंद है क्यों से अच बोलते है इसका मतलब है सच बोलने वाले इंसान भी आपको पसंद है सच बोलने वाले इंसान, कहा है वो मुझे तो आज तक कोई मिला नहीं जब तुम मेरी बाहों में आकर कहती हो जब दुनकी में मैं किस लड़की से कहता हूं सम दुनियो के हैसी तरी लड़की हो जब लीडर प्लेटफर्म पर खड़ा होकर सामाजिक सवानता की बात करता है तो वो जब तो पहले ही दुसरें से जयदा उंचाई पर खड़ा है आपके चरंड कमलों की धूली, आपके करकमलों की सपर्ष, और आपके मुखार बिंद से निकली मदुर्वानी, ये कौन सी भाइचा है वाई, मदुर्वानी की हम कामना करते हैं, और आपको वचन देते हैं, ये काड़ है, ये किताब है, वचन देते हैं, कि यदि आप इस उटसर पर पदारें, जो के हमें विश्वात है, आप दूरू जुबली सेरिबरेशन, बीं साल कम कर देंगे, क्या ख्याल है, आपको जरूर्वर जाने चाहिए, य मद को सा, आपको जाने है, ये काम्द कशाईए, सर, आपके उमर के बीं साल कम हो जाए तब मुण से शादी करेंगे, लाहाँ, जाल्लेंग, अगर मेरी उमर के बीं साल क तो मैं तुमसे तो क्या, तुम्हारी बेटी से भी शादी करें गुला आईये, पधारिये, कारेकम आरम भोने में तनिक बिलंग है ये राश्टर भाशा तो हो गई, अब कुछ जनता भाशा में बोलिये, समझ तो आए अच्छा, अच्छा, बैचिये वाह, वाह, ये मकान है ये ताजमहल का छोटा भाई ये क्या नांसेंस है बिल्कुल नांसेंस नहीं है साथ प्लेन के रिटर्न टिकर देकर बुलवाया है बड़ी बड़ी तस्वीरे लगवाई है बीस, बाइस साल पुरानी याद तादा करवाई जा रही है इस नांसेंस में भी कुछ तो सेंस जरूर है आई फुली अगर भी त्यूं मिस्टर माल उत्रा ये सब मुझे तो काफे एकसेटिंग लग रहा है आप भी कमाल कर रहे हैं? मैं पुछता हूँ किसी को क्या हक है कि हमारी प्राइवेट जिंदगी हमारे प्राइवेट मामलात में दखल दे आखिर किसी का क्या मकसद हो सकता है हम सब को इस तरह या बुलाने का आप सब को नंगा करना राई नहीं नंगा करने से मेरे मतलब यह नहीं कि में आपके कपड़े उतारूगा मैं आपके चेरे से इजब की वो नकाब उतारूगा जो इसमास के अंधे होने कर स्थबूत है इपोक्रिसी की मिथा है मैं आपको ठीक बाइस साल पीछे लिए जाओगा, जबके आपने को ऐसा काम किया था, जिसे समाल बुरा कहता है, और जिसे चुपा रखने के लिए आपने शाएंद एक लाज के प्याख्ये में दगा की थी, मिस्टर मलहुत्रा कि आपको याद है कि आज से बाइस साल पहले जब मिस इंदिया कांटेस्ट होने में पंदरा बीच दिन बागी से, एक राज, जब आप एक लड़की के साथ अपने बेंडरूम में शराब पी रहे थे हैं, कि मैं हूँ देखने के चीज मुझे बार बार दे, कि मैं हूँ देखने के चीज मुझे बार बार दे, बाती ते लगствен में मैं हूँ मार दे, कि मैं हूँ देखने के मुझे बार बार दे, में हूँ देखने के मुझे बार बार दे, हुआ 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 है मेरा मानी आजाएगी करके तु मेरी आतमे करके तु मेरी आतमे तु मे खरार दे के मैं हुँ देखने की चीज मुझे पारबार दे मैं हुँ देखने की चीज मुझे पारबार दे और मिस्टर चोद्रे आप तो शायद पहला ही पेक बना रहे थे जब खेए ऐसी बत कोई क्या सिताबों में होती है गालों के लले क्या घुलाबों में होती है चुन ले तु मेरे रूप को चुन ले तु मेरे रूप को फिर मेरा प्यार दे के मैं हु लेक लेक चीज़े बार बार दे आप शायद सुए हुए थे जब नीलमा ने आपके कमरे में दाखिल होकर फूलों की बारिश करती थी in in I in हाहा कि जी नहा है कि मरना तेरी बाहों मेầ summary बन स्टेक हुआ है भर कि दो देखने के टीव मुझे पार बार देखね में देखने की चीजने के बार बार दिले जिसके वजूद का कारण नीलू की वो राते हैं जो इसने आप लोग में साथ गुजारी थी इसका पाप कौन है हम में से कोई इस नड़की का बात नहीं मिस्टर अरोरा ये लड़की आसमान से नहीं टपकी है जमीन से भी नहीं होगी है जरा गौस इसके चेहरे को देखिए इसे पैचानिये इसके बारे में सोचिए ये इसके चूचर का सवाल में देखिए मिस्टर मैं आप से खेले में कुछ बाते ही करना चाहता हूँ आहां कहिए तो आईए दिवान साहब जी आपने दूसरों की बीवियों के बारे में तो जाँच परताग करुआ ली अब अगर कभी अपनी बीवी के बारे में जाँच परताग करवाने की जूरूद पढ़े तो बंदे को जूरूर याद फर्माईए मैं अपने खर्चे से हादर हो जाओं तो सुनिये जी मैंने अभी तक शादी नहीं की तो अपने बारे में जांच पड़तार कर वा लिजिये न हाँ आच्छा मानता हूं नीनू तुम्हारा भी जवाब ने जो आज से 20 साल पहले था आज भी बिल्कुल वही है शराब और शबाब दोनों अपनी जगा तायम है थैंक यू विस्टर मलोतरा आपके फ्रैजरी की आदर गई नहीं ये बताईए कि 20 साल पहले आज अचानक आपको मेरी याद कैसे आ गई नीलू बीस साल पहले की हुई करतूतों का हिसाब मुझसे आज मांगा जा रहा है मैं तुमसे ये पूछने आया हूँ क्या अगर तुम्हें सागर से शादी करनी थी तो कई और भी थे आखिर क्या वज़ा थी कि तुमने उस हरफरे राइटर को वो जगह दी जिसके लिए आदा हिंदोस्तान पागल था नाम, काम या दाम नहीं मिस्टर मनुत्रा आप तो जानते हैं नाम तो मैंने काम का सहारा लेकर कमा ही लिया था मैं बोल ब्यूब फिर अब बाभी वसल कर लिया थे लाक रुपर तो आप ने दिये थे भूल गए कैसे भूल सकता हूं नीलू मैं उन रियाशों में से नहीं हूँ जो याश्य की कीमत फूम्त सुशाइटी की दर से अदा करते मैं उन याशी में से हूँ, जो याशी की कीमत अपने दिल से अदा करते हैं, मैं एक अच्छा याशी मगर जो कीमत मैंने तुम्हे अदा की थी, वो काफी नहीं थी मैं आज तुम्हे कुछ और भी देने आया हूँ, मैं तुम्हे ये बताने आया हूँ कि तुम्हारा पती तुम्हें नंगा करना चाता है क्या मतलब? मतलब ये कि उसने तुम्हारी रंगीन रातों के बारे में चान बीन शुरू कर दी है और उस चान बीन में तुम्हारी बेटी भी उसके साथ है क्या? वै उन दोनों को देख लूगी उसने उन चार माह पुरिशों में से तीन को बुलाया था जो तुमें मिस इंडिया बिनाने के जिमदार थे ये जानने के लिए ये तुम्हारी बेटी का बाप कौन है जो चीज तुमें भी नहीं मालूम वो जानना चाहता है मैं उसे जार से माटा लूगी एक बात और भी याद रखना नीलू तुम जैसे औरत के लिए पती की नजरों से गिरकर जीना तो शायद मुश्कल नहीं होगा मगर उलाद की नजरों से गिरकर एक माँ के लिए जीना शायद बहुत मुश्कल होगा मैं उन दोनों को खत कर तूँगी दोनों को? अरत को समझना मुझ जैसे याश की अकल से भी बाहर है हाई लिए लोग बर्खा कहा है? बताया तो था मैने तुभे उसका प्राश बर्खा चानो मेरे साथ बर्खा इस दुन्या में सागर सहाब के सिवा किसी के साथ कहीं नहीं जाएगी मैं तुम्हानी मां हो बर्खा? तुमने ऐसा कुछ किया है जिसके लिए मैं तुम्हें मां कहूँ या समझू? इसने ऐसा क्या किया है जिए तुम इससे अपना सब कुछ समझने लगी हो? इन्होंने मेरे लिए वही किया है जो नजर आंखों के लिए करती है धड़कन दिल के लिए करती है शागर इससे कह दो के मेरे साथ चली चले वरना मैंने कहा मैं नहीं जाओंगी कहीं नहीं जाओंगी मुझे इस इंसान से सिर्फ मौध लियाला कर सकती है अच्छी तरह सोच लो बरखा अगर तुम मेरे साथ नहीं चलोगी तो मैं तुम दोनों को गोली मार दूगी मैं पहले इसे मारूगी ताकि इसका तड़ब तड़ब के मरना तुम अपनी आँखों से देख सको अब मैं आला करने के लिए धंकी सिकाब नहीं कहलेगा निलू तुम्हें ससमच गोली चलाने को ड़ेगी और इतनी हिम्मद तुम्हें है नहीं क्योंकि तुम अच्छी तरह जानती हो कि हमें मार कर बाकी की उम्र तुम्हें जेल में बिताने पड़े और जेल तुम्हारे लिए मौत से भी बस्तर होगी क्योंकि तुम जो शादी जैसे पवित्र बंधन को रनिवा सकी जेल कैसे काट होगी सागर मैं तुम दोनों को मार कर अपने आपको गोली मार लूँगी लेकिन तुम्हें एक नहीं होने तुगी सागर आगे मन बढ़ो बर्खा अभी वी कुछ नहीं बिगड़ा मेरे साथ चली चलो तुम्हारे साथ जाने से या तुम्हें मा कहने से पहले मैं मर जाना बसंद करूँगी क्या जादू कर दिया है इस पर सागर तुमने इसका बर्ताओ मेरे जादू का अफर नहीं है नीलू बलकि इस बात का सुबूत है कि इसकी रगों में तुम्हारा खून नहीं है राइटर हो ना बात को घुमाना खूब आता है तुम्हें फैसला कर लो दो में से किसे त्यागना चाहते हो पर्खा को या अपनी जिंदगी को मेरी जिंदगी ही तो बर्खा है नहीं लो और वो तुम्हारे नहीं मेरे हाथ में है तुम तो बेबस हो मजबूर हो ना माथ तुम्हारे हाथ में है ना जिंदगी तुम्हारे बस में है मैं बर्खा को लेका प्रूब इमत हो प्तों को लिचे लादेना मिस्सर पोड्स आपने मेरे वकील होकर मुझे चीट किन किया चीट किया ये आप क्या कह रही हैं आपने मुझे खाली रिवल्वर दिया और मैं ये समझ रहें केसा गोलिया है मिस्सर शर्मा मैं आपका वकील हो आपका भला बुरा देखना मेरा फर्ज है अगर इस रिवालवर में गोलियां होती तो आप इस वक तक पुलिस लॉक अप में होती मैं जहानलों में होती लेकिन वो दोनों तो इस दुनिया में ना होते मैं उन्हें छोड़ूगी नहीं आप उन्हें भले ही मत छोड़िये लेकिन अपने आपको तो मत मशाइए ललन तुम अभी जा रुप्या जितना भी खर्चा आपनी जितने भी लगे मैं उन दोनों की लाशे देखना चाहती है खेरो ललन मिसीर शर्मा आप दरा शान्त हो जाएए लेकिन मिस्टर बोस इसकदर जोश में आना ठीक नहीं वो पती पतनी जिन्होंने बर्खा को पाला था वो कहां है यहीं है क्यों क्या हूँ आपका साथ देंगे उनको तो मैंने खरीदा हुआ है मिस्टर बोस वो वही करेंगे जो मैं चाहूंगी वही बोलेंगे जो मैं कहूंगी तो फिर इस खून खराबे की जुरूरत नहीं हम मिस्टर सागर पर पर्खा को किडनेप करने के जुर्म में केस कर सकते हैं यह केस कोर्ट में होगा तो इसके लिए डाइवोर्च हासिल करना मुश्किल हो जाएगा लालें, तुम्चाओ, ने तुम्चाओ ने तुम्चाओ पिर बूला लूम्ची श्री मती नीलिमा शर्मा और श्री सागर शर्मा के इस केस के हेरिंग का आज चौथा दिन है श्री मती नीलिमा शर्मा के तरफ के तमाम गवाओं के बयान दर्ज हो चुके हैं एविडेंस रेकॉर्ड हो चुके हैं अब श्री सागर शर्मा की बारी है, वो अपने सफाए की कारवाई शुरू करें यूरॉना मेरा कोई वकील नहीं है इसलिए मैं खुद आपने आपको डिफेंट करने के अजास्थ चाता हूँ ऐसा क्यों आप तो दुनिया के किसी भी वकील को अपाइंट करने की पोजिशन में हैं आपने ठीक है, यूरॉना, लेकिन मैं समझता हूँ कि मुझे डिफेंट करने के लिए खुद मुझसे अच्छा कोई वकील नहीं है दूसरे मेरा केस इतना सीधा और सच्चाई पाधारित है कि इसमें शब्दों के किसी हेर फेड या कानून के किसी खलाबासी के जरूरुत नहीं है मेरा बिश्वास है कि सच्चाई को जितने साधारन तरीके से पेश किया जाए उतना है अबजेक्शन, मुस्टर बोस? नो अबजेक्शन, यूरॉनर आल राइट विस्टर सागर आप अपने आपको डिफेंड कर सकते हैं प्रीफ प्रोजीड यूरॉनर मुझ पर इल्जाम है कि मैने मिस्स नीलिमा शर्मा की माइनर लगची को किगनाप यानि कगवा किया है मिस्स नीलिमा शर्मा क्योंकि अपने आपको मरी पत्नी कहती है इसलिए ये इल्जाम समाज और कानून दोनों की नजर में बड़ा संगीन बन जाता है इसमें एक भी बात सच नहीं है यूरॉनर ना तो ये लड़की बर्खा माइनर है ना नीलिमा मेरी पत्नी है कुब बलाने के जासे चाहता हूं गवान को पेश किया जाए तिरे अंतुने के सोजा हादिरो तिरे अंतुने के सोजा हादिरो मेले साथ इस पर हात रखर करते है जयाँ धर है मैं जो कुछ कोहँगा वाल मैं जो कुछ कूँगा सब्सक्राल पन। आप पंद्राव वीस साल पहले आप क्या कते ते जी मां मैराज रजीस्ट्रा था कि निल्मा देवी आप जहां बैटी हैं वहीं पर खड़ी हो जाने की जहमत की जगह मिस्टर निल्मा शर्मा आप थोड़ी दिर के लिए खड़ी हो जाईए मिस्टर एंथनी इन देवी जी को ज़रा खौर से देख लीजे मिस्टर सागर आप बैट सकती है मिस्टर शर्मा आप मिस्टर एंथनी जड़ा ठीक से सोच के बताईए कि आज से पहले आपने इस अउरत को कब और कहा देखा आज से करीब बाइस साल पहले की बात है मुझे मकान में शादी करने के लिए बिलाए गया बरी होँ सरा जोरी तो मैं तबस देख ताइ रहागा करत बाइस कर संदोर फगरा भोगे भुष सज सब्सक्ता वे शादि की रस्म खत्म होने के बाद भी वहां से आने को जी नहीं चाह रहा है अच्छ जिस इन्सान की शादी निलीमा के साथ आपके सामने हुए थी क्यों उसे भी आफ इतनी असानी से पहेर जितनी असानी से आफ ने निलीमा को पैचाना जी नहीं, I don't think so क्यों, क्या बताओ सागर साथ, बाइस साल पहले मैं जवान था, और निकी शादी से पहले मुझे पता चल चुका था कि उस साल के मिस इंडिया है, बस, मैंनी को देखता रहा अर्डर तैंक यू, मिस्ट आंथिनी, येट्स आपने क्या खाया था? याद नहीं ताजू की बात है, कल दोबहर को आपने क्या खाया था आपको याद नहीं, लेकिन बाइस साल पहले आपने किस की शादी करवाई थी, वो आपको याद है क्या बता हो, अकिल साव? इस finger अरत और रोटी में यहीं तो फरक है आपको पायर की पायर क trees, पायर की एख आपको अकिल साथ, जुएद न की हमारा, मेरा दूसरा हमाहань, जूर में ईूरा अरॉरा मारा मईं, इूरा अरूरा हमे खाय की क्या नाम बता रहा है राजन अरोरा मिस्टर अरोरा आप नीलिमा को जानते हैं जे हां नीलिमा को शायद मैं ही जानता हूं क्या मतलब नीलिमा मेरी बीवी है आज से 22 साल पहले हमारी शादी हुई थी सिवल मेरेज हां तो मिस्टर अरोरा नीलिमा आपकी पत्नी है जे हां और बाईसल पहले आपकी शादी हुई जे हां डेवर्स कब हुआ जे मेरे मतलब है के तलाक कम हुआ क्या मतलब के आप लोग आज भी पती बत्नी है जे हां आज से 15-16 साल पहले मेरी बीवी मेरी बेटी वर्खा को साथ लेकर घर से चली गई उसके बाद दमैने से तलाश किया और नहीं ये वापस आई इसका मतलब यही हुआ कि आप लोग आज भी पती-पत्नी है जे आप शादी का सर्टिफिकेट लाएं जे लुए प्लीज यह रोरा हिंदू लोग हिसाफ से जिस रोज मिसिस नीलिमा अरोरा ने मिस्टर अरोरा का घट छोड़ा था उस रोज लेके आज तक ना तो वो किसी दूसरे इंसान की पत्नी बन सकती है और नहीं मिस्टर अरोरा किसी दूसरी औरत के पत्नी है लेहाज़ हुंटा क्लेम कि वो मेरी पत्नी है फेक है बे-बुनियाद है गयर खानूनी है तेंक यू मिस्टर अरोरा येट्स अरोरा क्या इस मैरीज साइटिफिकेट के इलावा आप के पास इस शादी का कोई और सुबूत है किसी भी शादी को साबट करने के लिए मैंने सेटिफिकेट के इलावा क्या किसी और चिसकी भी जरूत पड़ती है मैंने ये तो नहीं कहा कि जरूत पड़ती है मैंने पूछा है क्या आपके पास कोई और सुबूत है अगर मेरे मुआजिस दोस्त और उनकी क्लाइंट के लावा इस शादी का कोई और सुबूत चाहते हैं तो बेटर है कि चाहत का कारण बता दें आपने सुना होगा पड़ा होगा आप जानते होंगे कि बहुत दफ़ ऐसा हुआ होता है एक ही शकल के दो इनसान जिनके नाम भी एक ही हो नाम तो बदला जा सकता है लेकिन शकल नहीं बदली जा सकती इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि सर्टिफिकट के इलावा क्या और कोई सबूत है आपके पास इस बात का कि यही वो निलमा देवी है जो आपके पतनी है जे सबूत मेरे पास बहुत है आखरी मेरी पीवी है यॉर आउनर मैं पहले वियान दे चुका हूँ कि 22 साल पहले हमारी सिवल मेरिज हुई थी अगर इन्हें इस सेटिफिकेट पे इतवार नहीं है तो यह कोट के रिकार्ड देख सकते हैं उसके अलावा मैं नीलमा देवी के चंद एक आइडिफिकेशन मार्क्स बताता हूँ उनके भीट पे दाई तरफ तीन काले तिल है जो एक लाइन में नीलमा देवी के चुटला जाना चाहिए नहीं तो कबूल किया जाना चाहिए मगर इसके साथ मेरे पास एक मेरे सर्टिफिकेट भी है जिसमें मैं मिस्टर अरोरा की नहीं बलकि मिस्टर सागर की पत्नी ही और मैं ये भी बड़ी आसानी से पता सकती हूँ कि मिस्टर सागर के जिसम पर कहां कितने पिल है जगरा ये नहीं है कि कौन नीली मादेवी का पती है जगरा ये है कि कानूनी तोप पर नीली मादेवी किसकी पत्नी है और इस बात का फैसला सर्टिफिकेट की तारीख दे कर किया जा सकता है पहले की तारीख वली शादी लीगल है, चानूनी है बात की तारीख वली शादी इलीगल है, गेर चानूनी है लहाजा उसे शादी कहा ये माना नहीं जा सकता और यह आने वाला वक्त बताएगा कि वो दूसरा इंसान जिसको चीट करके नीली मन देवी ने शादी की थी वो इन पर दोका देवी का केस करता है क्या नहीं करता है मिस्टर सागर, अदालत को उन बातों से कोई सरोकार नहीं जिनका तालुक इस केस से नहीं Now proceed with your case Your Honor, इस केस का पहला हिस्सा यानि कि मैं नीली मन देवी का पती हूँ वलत थावित हो चुका है दूसरा हिस्सा है कि मैंने नीली मन देवी की वेटी बर्खा को जिसे नाबालिक कहा गया है, किटनैप किया है अब मैं ये थावित करूँगा कि मैंने किसी को किटनैप नहीं किया है और ये लग्की बर्खा जो मेरे पास रहती है नाबालिक नहीं इस बात को थावित करने के लिए मैं मिस्टर बोस के गवा सज्जन भरदवाज को बुलाना चाहता हूँ सिरी सज्जन भरदवाज हागीर हो सिरी सज्जन भरदवाज हागीर हो सज्जन साहब आप कहां के रहने वाले है पहड़ी इलाके का उस इलाके का कुछ तो नाम होगा महादेवपुर आप महादेवपुर में कब से रहते हैं बापदादों के जमाने से आप नीलिमा देवी को जानते हैं जी हाँ कैसे आज से कोई 15-16 बरस पहले इन्होंने अपनी बेटी हमको पालने के लिए दी थी आप अदालत को जब दीटेल में बताएंगे कि आप से 15-16 साल पहले जब नीलिमा देवी ने अपनी बेटी पालने के लिए आपके हवाले की थी तो आपसे क्या कहा था जी हाँ जरूर बताऊंगा जैसा कि मैंने अभी कहा 15-16 बरस पहले एक दिन ये मेरी बेटी है मैं इसे तुम्हारे पास छोड़े जा रही हूँ तुम लोग इसे माबाब बनकर पालोगे जब तक ये बड़ी नहीं हो जाती इसको सब कुछ सबसे अच्छा मिलना चाहिए खाना कपड़ा पढ़ाई जितना खर्च होगा मैं दूगी हर मेहने की पहली तारीक को तुम्हें हजार रुपए मिल जाया करेंगी हर महीने की पहली तारीक को आपको हजार रुपए मिलता रहा हम जिया कब तक जब तक बर्खा हम लोगों के साथ रही और बर्खा कब तक आप लोगों के पास्ती जब तक आप उसे चुरा कर नहीं ले गए हाइसे मिस्टर सज्जन क्या नीलमा देवी की बेटी बर्खा इस वर्ट अदालत में माजूद है हर इंसान को गौड से देकरदा सोच के बताईएगा आपने सच बोलने की कसम घाईए यहीत है वो बर्खा जिसे हमने पाला है मिस्टर सज्जन मैंने आपसे यह नहीं कहता कि जिसे आपने पाला है उसके तरफ इशारा कीजिए यह उसके बारे में बताएए मैंने आपसे यह कहता कि नीलमा देवी की बेटी बर्खा और वो बर्खा जिसे आपने पाला है दो अलग अलग लटिया हो अब्जेक्शन योर अनर ये तो गवा को कन्फ्यूस करके गुम्राख करने की कोश्च की जा रही है अब्जेक्शन ओवरूल्ड बट अच्छा विस्टे सज्जन जिस बर्खा को आपने पाला है उसकी बच्पन की तस्वीर हुजूर्स आपको दिखाओं तो क्या उसे हैं पहचान सकेंगी हुजूर्स जिसको अपने हातों से अपनी बेटी की तरह पाला है उसे क्यों नहीं पहचान सकूंगा हुजूर्स मैं इस आदमी की याददाश्त की दाद देता हुजूर्स इसने सही पहचाना है यह तस्वीर इस तस्वीर से अनलाज्ज करके बढ़ाए गई कि यह उरा मुझे इनसे और भी बहुत कुछना है लेकिन इस स्थेश पर मैं इस विटनस को विद्रॉब करके एक दूसरी विटनस को बुलाने के जासे चाहता हुजूर्स प्रोशी टूस्री बॉलाने के चाहता हुजूर्स प्रोशीब अ मेरे साथ इस पर हाथ रकर कहिए मैं जो कुछ भी कहूंगी सच कहूंगी मैं जो कुछ भी कहूंगी सच कहूंगी सच के अलाबा कुछ नहीं कहूंगी सच के अलाबा कुछ नहीं कहूंगी मिशिस वर्मा आप क्या करती हैं? अनाथाश्रम चलाती हूं कहा? महादेव्पूर में महादेवपूर? जहां के सज्जन साहब है जी हां आप सज्जन साहब उनकी पत्नी को उची तरह जानती है? कैसे? एक ही रहने वाले हैं ये जान पहचान हो ही जाती है ये जान पहचान एक ही इलाके में रहने की बज़ा से है या कोई और भी वज़े है इसके आहां, और भी एक वज़े है ये दूसरी वज़े क्या है? आप अधालत को दरा इंधी तेल में बताएंगी ये हां, आज से करीब 15-16 साल पहले ये दोनों पती पत्नी एक दुन मेरे आरम में आये एक बच्ची को गोज लेनी है ये ही वज़े है मेरी इंकी जान पहचान जी मिशिस वर्मा, ये बच्ची जो आप से 15-16 साथ पहले मिस्ट्र मिशिस सज्जन भर्दवाज ने आपके आश्रम से डॉप की थी उसकी उम्र क्या रही होगी उस वर्थ? ये ही कोई 5-6 साल पॉइंट नोट की आजा, Your Honor नीलमा देवी की बेटी बठा की भी उम्र जही तुस्ट्र अच्छा, मिस्ट्र वर्मा, उस बच्ची का नाम क्या था? सुमेंग थैंक्यो, मिस्ट्र वर्मा नीलमा देवी की बेटी बर्का और वो बर्का जिसे आपने पाला है, दोनों एक ही हैं जी हाँ तो फिर इस बात की जवाब है आपके पास? कि वो लड़की जिसका असली नाम सुमन था और जिसको आपने अडॉप्ट किया था, कहाँ चली गई? जी, वो तो बड़ी हो गई, हमने उसकी शादी कर दी मतलब यह कि आप इस बात को कबूल करते हैं कि आज से पंदरा या सोला साल पहले आपने मिस्स वर्मा के आश्रम से सुमन नाम की लड़की को अडॉप्ट किया था किया था, जिरॉप्ट और जिसको पाल पूस कर आपने शादी कर दी, वरी गुडॉप्ट मिस्टर सजन, कि आप पूरे महान देवपूर से किसी एक इंसान को लाकर इस अडालत में खड़ा कर सकते हैं जो कसम खा कर ये कह सके कि उसे पिसले बंद्रा या सोला बरस में आपके घर में कभी भी एक सास दो बच्चीयों को देगा था जवाब दीगे वेच्छ सचन आमोश क्यों है जब आपको मेरा ये विश्वास नहीं तो आप किसी दूसरे कर क्या विश्वास करेंगे आप मेहमत नहीं है Mr. Surgeon क्योंकि आप जूट बोल रहे हैं आपके घर में कभी भी दो बच्चीयों नहीं क्योंकि जिस रोज नील में देवी अपनी बेटी बर्खा को आपके हवाले करके गेंटी उसके ठीक साथ महीने और दस दिन के बाद बर्खा अचानक स्कूल से घाब हो गई कुछ पता चला है स्कूल वाले कहते हैं सारा दिन स्कूल थी और हमेशा की तरह चुप्ती होने पर गई तो फिर घर क्यों नहीं आई कहां चली गई उसके सेहलीन के हाँ देखा आपने सब के याँ चक्कर मार के आया हूँ कहीं कुछ पता नहीं चाहता आप ने उसे तलाश करने के पूरी कोशिश की मगर वो आपको नहीं पने ले आप में पॉलीस और नील्मा देवी को इसले खौब नहीं दी कि पता लगने के बाद फजार रुपया महीना आनंबंद हो जाएwałा कि हजार रपे महीने के आमद नहीं कहीं बन ना हो जाए इसके लिए आपने मिस्स वर्मा के आश्म से सुमन नाम की घड़की को अड़ाप्ट किया और उसका नाम बर्का रख दिया क्या ये सच नहीं है कि ये बर्खा जो मरी बगल में बैटी है निल्मा देवी की पैसे से पली जरूर है मगर उसकी बेटी नहीं है क्या ये सच नहीं है मिस्सर सजन बोलिए जवाब दीजिए सच अबजेक्शन यूर अनर मैं मिस्टर सागर और मिस्टर सजन की समन घड़क कहानी को मानने के लिए बिलकुल तयार नहीं अगर ये बर्खा नील्मा देवी की बेटी नहीं है तो नील्मा देवी की बेटी कहा है कौन है यूर अनर क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मिस्टर सागर ने अपनी कहानी को सच साबित करने के लिए नील्मा देवी की असली बेटी को कहीं गायब करवा गिया हो शुक्र है मेरे मौजिस दोस्त असली और नकली की पॉसिबिलीटी को तुमाने है यूर अनर अब मैं अदालत को ज्यादा सस्पेंस भी नहीं रखूँगा नील्मा और मिस्टर अरोरा की बेटी बर्खा को मिस्टर अरोरा स्कूल से चुड़ा कर ले गए से यूर अनर और वो इस वक्त मिस्टर अरोरा की बगल में बैकी है तुमाने है यूर अनर और तुमाने हैं तुमाने हैं तुमाने हैं और उन पर गवर करने के बाद मिस्टर साधिर शर्मा अदालत आपको इस मुक्दमे से बाइवज़त परी करती कर दो होने हैं अर जब है थी जब में परेस्वा हैं तुमाने हैं जांसरा अनर जब तुमाने हैं तुमाने में तुमाने हैं झाल झाल लाओाल Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh La La School Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn